दोस्तों हमारे कुटों को ऐसी अजीब अजीब चीज़े पसंद होती है वो ऐसी अजीबो गरीब भरकते करते हैं जो हमारी समझ से परे होती है भाई दूसरों की पोटी में डोल कौन होता है? हमारे कुटे और कौन? खेर भले हो कुछ भी करे पर हो हमारे चेरे पर स्माइल जरूर लाते हैं तो आज हम इस वीडियो में हमारे कुटों की ऐसी अजीब हो गरीब हरकतों के बार में बात करेंगे और उसे समझने की कोशिश करेंगे कि वो ऐसा क्यों करते हैं और ये वीडियो की सबसे अच्छी बात ये कि एक original content है, ये बनाया हुआ नहीं है, लोगों का personal experience है, तो इस वीडियो को लास तक देखना जुरूर क्योंकि इसमें और भी मजाने वाला है. नमबर 8 पोटी में रोल होना, नॉर्मली कुदो को गंदी जगा पर जाकर रोल होना अच्छा लगता है, फिर भले ही वो किसी की पोटी क्यों ना हो, तारा स्मिट शेर करती है, किससे बुरा क्या हो सकता है कि जब हमारे कुद्धे किसी की पोटी में जाकर रोल करते हैं, और जब उसने ये बाद उसके वेट को जाकर पूछी, तो उसके वेट ने बताया कि शायद हो किसी फिमेल लोग को इंप्रेस करने के कोशिश कर रहा होगा, यार कितनी मेहनत लगती ना गुद्धो को उसकी गल्फेंड को इंप्रेस करने के लिए, उसकी पोटी में रोल होना पड़ता है इससे तो अच्छा है कि भाई सिंगल ही रहा है नमबर सेवन पीनट बटर जैसे हमें पीनट बटर अच्छा लगता है वैसे गुतों को भी लगता है तो कि पीनट बटर टेस्की होता है अब गुतों को पीनट बटर कितना पसंद है उसका ये प्रूफ है नमबर 6 मक्हिया अब गुद्धों को मक्हियों में से कोई nutrition नहीं मिलता है फिर उसे पकड़ कर मारना और उसे खाना उसका एक शोक होता है संदीप शर्मा शेर करते हैं कि उसका डोग या तो मक्हियों के साथ खेल रहा होता है या फिर उसका flavor ले रहा होता है और घबी कभी हो क्या करता कि आधी मरी हुई मक्हिया उसके पास लाकर उसके एक line करता है जैसे कि वो दिखा रहा हो कि dead मक्हिया ऐसे पकड़ते है इस पर साइंस कुद्धों को music अच्छा लगता है normally classical और relaxing वाला स्वामी सुद्ध बताती है कि एक बार जब वो गाना गा रही थी लाकड़ी की काठी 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 पे घोडा और उस ताइम पर उसकी डोग एंजल खेल रही थी और जैसे उसने गाना सुना तो तुरांती उसके पास आकर वो गाना सुनने लगी अब थोड़ी देर के बाद वहीं सो गई अब जब भी उसे अपनी डोग एंजल को सुलाना होता है तब वो यही गाना गाती लाकड़ी की काठी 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 पे घोडा और उसकी डोग एंजल सो जाती है अब अगर हम लोगों की बात मानें तो कुतों के फेवरिट शोज भी होते है एलिशाबेट मेयर जो की एक डोग ट्रेनर हो बताती है कि उसके डोग को टीवी में सिर्फ फुटबोल ही देखना पसंद है तो हमेशाब फुटबोल देखता रहता है बाकी कोई चीद में उसे इंटरस्ट नहीं आता है और ऐसे ही एक और भी यूजर ने इंटरनेट पे शेर किया है कि उसके डोग को सिर्फ एलिफंट की डोक्यूमेंटरी पसंद आती है सबसे सस्ती और सबसे अच्छी ट्रेटर है आइस क्यूब नमबर टू, लकडी की स्टीक, कुटों को लकडी की स्टीक अच्छी लगते है क्योंकि वो उसे बॉन की तरह चबा सकते है, कारा क्विक शेर करती है कि कुटे लकडी की स्टीक और बॉल से एक दूसरे से बाच्चित भी कर सकते है, तो वो उसका kind of smartphone ही हुआ ना, कि वो उसे बाच्चित भी कर सकते हैं, और time pass भी कर सकते हैं, अब finally number one, shiny objects, अगर आपने notice किया होगा, तो बहुत सारे कुटों को shiny objects से एक अलगी level का लगा होता है, shiny objects जैसे कि हमारा phone है, हमारी jewelry के items है, और बहुत सारे कुटे क्या करते हैं कि कभी-कभी अपने मालिक के phone को कहीं जाके बादेते हैं, या फिर मुँ में उठाकर भागने लगते हैं, और उसके मालिक को उसके पीछे-पीछे भागना पड़ता है, तो दोस्तों यह थी हमारे कुटों की कुछ ऐसी अजीबोगरी भरका थे, जो में भले ही समझ में आये ना आये, पर इससे हमारे छेरे पे smile ज़र